विश्व युद्ध दो दुनिया के इतिहास में सबसे दर्दनाक घटनाओं में से एक था। लेकिन अगर इसका दूसरा पहलू देखें तो इसकी वजह से कई ऐसे आविष्कार हुए जिन्होंने दुनिया को पूरी तरह से बदल दिया है। इस युग के प्रमुख आविष्कारों में से एक कैविटी magnetron था, जिसने रेडार को बहुत ज़्यादा कार्यक्षम बनाया। कैविटी magnetron का इस्तेमाल माइक्रोवेव ओवन में भी किया जाता है, जहाँ वे हाई पावर माइक्रोवेव्स बनाने के लिए जिम्मेदार होते हैं। इस वीडियो में हम कैविटी magnetron के पीछे छिपे फिजिक्स का पता लगाएँगे। कैविटी magnetron एलसी ऑसिलेशन के सिद्धांत पर काम करते हैं। एलसी ऑसिलेशन तब होता है जब एक इंडक्टर के साथ एक चार्ज्ड कैपेसिटर रख दिया जाता है। इस सरल से अरेंजमेंट से इलेक्ट्रॉन्स को आगे पीछे गति मिलती है। ऑसिलेशंस के बारे में अधिक जानने के लिए कृपया बटन पर क्लिक करें। जब एक इंडक्टर जुड़ी हुई एंटेना एक एलसी सर्किट के इंडक्टर के पास रखा जाता है तो एंटेना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों को रेडिएट करता है। ये कैविटी magnetron के पीछे का सिद्धांत है। स्वाभाविक रूप से ऑसिलेशन की एनर्जी और इस सैद्धांतिक उपकरण की रेडिएशन तेज़ी से कम होती है, क्योंकि ये रेडिएशन के रूप में एनर्जिक होता है। इस सैद्धांतिक उपकरण को व्यावहारिक उपकरण में कैसे बदला जा सकता है? आइए इसे आने वाले सेशंस में देखते हैं। इस कॉन्फ़िगरेशन को देखिए, एक कैथोड और एक फिलामेंट। फिलामेंट से जाती हुई करंट का प्रवाह कैथोड को गर्म करेगा और इसके कारण इलेक्ट्रॉन उसमें से एमिट होंगे। इस घटना को थर्मियोनिक एमिशन कहते हैं। दिलचस्प बात है कि इस मामले में इलेक्ट्रॉन कैथोड पर वापस आते हैं। यदि हम पॉजिटिव पोटेंशियल वाले एनोड को पास में रखते हैं तो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन तेज़ी से एनोड की ओर गति करते हैं। जैसा कि रेडिएशन का सिद्धांत बताता है, चार्ज गतिमान होने पर रेडिएशन उत्पन्न करते हैं। हालाँकि इस व्यवस्था में इलेक्ट्रॉन पूरी क्षमता से रेडिएट नहीं होते, क्योंकि वे इंटरैक्शन स्पेस में बहुत समय तक रहते हैं। इस स्पेस में इलेक्ट्रॉन्स को ज़्यादा समय तक रोके रखने के लिए एक परमानेंट चुंबक को स्ट्रक्चर में लगाया जाता है। मैग्नेटिक फ़ील्ड इलेक्ट्रॉन्स को एक घुमावदार पथ लेने के लिए मजबूर करता है। अब इलेक्ट्रॉन्स का मार्ग घुमावदार होने से वे इंटरैक्शन स्पेस में ज़्यादा समय रहते हैं। इस प्रकार बनी हुई आखिरी रचना को हल magnetron कहा जाता है। हल magnetron पहले बताई गई तकनीक की तुलना में अधिक कार्यक्षम है। हालाँकि एलसी ऑसिलेशंस की मदद से इसकी कार्यक्षमता में और सुधार किया जा सकता है, जिसे हमने इस वीडियो की शुरुआत में देखा था। आइए देखते हैं कि हम एक magnetron में ऑसिलेशन कैसे प्राप्त करते हैं।
ऑसिलेशन प्राप्त करने के लिए एनोड को कैविटीज के साथ डिज़ाइन किया जाता है। ये कैविटीज Magnetron के फिजिक्स में भारी बदलाव कर देती है। इसे समझने के लिए आइए एक साधारण केस को देखें। समझ लीजिए कि हमारे पास कैविटी वाला एक मेटल बार है। मान लीजिए कि एक नेगेटिव चार्ज धातु के पास से गुजर रहा है। ये स्वाभाविक है कि नेगेटिव चार्ज अपने पास के इलेक्ट्रॉन्स को पीछे धकेल देगा, जैसा कि इस एनिमेशन में दिखाया गया है। इसी तरह जब नेगेटिव चार्ज कैविटी के पास से गुजरता है तो कैविटी की सतह के आसपास के इलेक्ट्रॉन डिस्टर्ब होते हैं। आप देख सकते हैं कि इस उथल-पुथल के कारण कैविटी की सतहों पर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज जमा होते हैं। संक्षेप में कैविटी की सतह कैपेसिटर प्लेट की तरह काम करती है। यदि आप कैविटी की सतह पर एक इंडक्टर लगा देंगे तो चार्ज ऑसिलेशन शुरू कर देंगे। यही सरल फिजिक्स कैविटी Magnetron का आधार है। एक Magnetron में ऐसी कई कैविटीज होती हैं। थर्मियोनिक एमिशन में कैथोड में से बहुत सारे इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। आइए इन कैविटीज में सबसे पहले आए हुए एक इलेक्ट्रॉन को ट्रैक करते हैं। जैसा कि ऊपर बताया गया है, ये इलेक्ट्रॉन कैविटी की सतहों पर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज को शुरू करेगा। यहाँ कैविटीज एक गोलाकार में व्यवस्थित है। इसका मतलब है कि चार्ज हुई कैविटी सरफेस की जोड़ी आइसोलेशन में नहीं रह सकती है। धातु में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को शून्य रखने के लिए सभी कैविटी जोड़ों को विपरीत पोलैरिटी के साथ चार्ज रहना होगा। यहाँ एक दिलचस्प बात यह है कि कैविटी की घुमावदार सतह एक इंडक्टर की तरह काम करती है। इसका मतलब है कि संचित चार्ज एक साथ एलसी ऑसिलेशन करेगा। एक मेटल लूप और एक एंटीना की मदद से इस ऑसिलेशन को बाहर निकालकर इसे ईएम तरंगों में परिवर्तित किया जाता है। ये ऑसिलेशन Magnetron में बने रहेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लगातार कैथोड से एनोड तक यात्रा करते रहते हैं और अपनी एनर्जी ट्रांसफ़र करते हैं। अब देखते हैं कि इंटरैक्शन स्पेस में बाकी बचे इलेक्ट्रॉन्स का क्या होता है। कैविटी की सतह पर पहुँचने वाले पहले इलेक्ट्रॉन ने कैविटी पर एक चार्ज पैटर्न पहले से ही बना दिया है। इसका मतलब है कि शेष इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव चार्ज क्षेत्रों की ओर आकर्षित होंगे और वे एक खास स्पोक व्हील पैटर्न बनाएँगे जो ऐसी दिखेगी। चूँकि कैविटी पर चार्ज ऑसिलेशन कर रहे हैं, इसलिए स्पोक व्हील को जैसे दिखाया गया है, वैसे ही घूमना होगा। इस घटना को गधे, गाजर और छड़ी के उदाहरण से समझा जा सकता है। गाजर तक पहुँचने के लिए गधा कितने भी कदम उठाए, गाजर हमेशा उसकी पहुँच से बाहर रहती है।
जैसा कि आपने देखा होगा कि एंटीना केवल एक कैविटी से जुड़ा होता है, क्योंकि एक कैविटी में उत्पन्न मैग्नेटिक फ़ील्ड की लाइनें दूसरी कैविटी के साथ भी जुड़ी हुई होती हैं। इस घटना को म्यूचुअल कपलिंग कहा जाता है। इसका मतलब है कि एक कैविटी से किया गया मैग्नेटिक एनर्जी का निष्कर्षण सारी कैविटी के निष्कर्षण के समान ही होगा। रेडार तकनीक को बढ़ाने के लिए विश्व युद्ध दो के दौरान यूके में कैविटी Magnetron को विकसित किया गया था। कैविटी Magnetron एक छोटी वेवलेंथ पर पावर पल्स उत्पन्न कर सकते हैं और इसके कारण छोटी वस्तुओं का पता लगाना संभव हो गया। कैविटी Magnetron के कॉम्पैक्ट आकार ने रेडार का आकार छोटा कर दिया। यूके की इस तकनीक को विश्व युद्ध दो के दौरान यूएस में ट्रांसफ़र किया गया था और शुरुआत में अमेरिकी वैज्ञानिकों को कैविटी Magnetron के पीछे की फिजिक्स को समझने में काफ़ी दिक्कतें आईं। इसका मतलब है कि अभी आप जिस तकनीक को समझ रहे हैं, वो सबसे जटिल इंजीनियरिंग तकनीकों में से एक है।